कि रेक्टर प्रोड़क्ट क्या होता है यह तो हम लोगों ने जान लिया था आज इसका गियोमेट्रिकल इंटर्पिटेशन हम जानेंगे तो क्या करोगे लास्ट में कि शुरुआत में डाउट कूछ होगी यह बोलो है तो जल्दी फटा-फट बढ़ाओ बताते हैं कौन-कौन बारा और दो तीक लगा हुआ है अच्छा देखो यहां पर जो है इसका हम सुरुआत से जो डाउट है वो बताते जा रहे हैं कौस्टिन नंबर सिक्स एन सी आटी का कौस्टिन नंबर सिक्स हमारा डाउट है दे रखा है find question क्या लिखना है book सब के पास है ही न अरे book सब के पास है ही न यहां पे दिया हुआ है हमारा कि a plus b और dot है हमारा a minus b equal to हमारा दिया हुआ है 8 और बोल रहा कि mod of a जो है वो equal है किसके 8 point times mod of b के a और b का mod बताना है अच्छा बता यह तो एकदम simple है अरे है न हमने बताया था dot में यह a plus b और यह a minus b अरे है न तो क्या हो जाएगा हमारा mod of a का square minus mod of b का square equal to 8 अच्छा a की जगा हम क्या रख सकते हैं 8 into mod of b तो यहां पे जो है अगर a की जगा 8 into mod of b करेंगे तो स्क्वारिंग होगा न उसका विए को विए का d2 10 kg of a 63 भी ipad वी इसको एकिदे यह मश्चे में तो नीचे में कितोरा नाइवी movement 7 अरे लिख सकते हैं face चैंकर मैं क्क पता है retrouve नौ के स्क्वाइरोट पता है कितना तीन और अंडारूटमें कितना ओहु ओहु अंडारूटमें हमारा हो जाएगा टू भाइ सेबन ठीके यह हमारा किस् Lauder अगया बी का मॉड़ आगया अच्छा वहां पर रख दोगे तो एक का मॉड इलाएगा तो एका मौड अगर निकालना होगा तो 8 times मौड अब भी हमने कितना लिखा है 2 by 3 under root में 2 by 7 यानि 16 by 3 under root में 2 by 7 हो गया answer जल्दी जल्दी note करो अच्छा A dot A हमारा 0 है इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो है कोई वेक्टर खुद पर पर्पेंडिकूलर हो सकता है कि हमने बताया था डॉट में दो वेक्टर का डॉट प्रोड़क्ट जी हो पैसे चलो पॉले तुम लोग नोट करो उसके बाद जब कुश्चन पर आएंगे तरब कि अधिश्च एधिश्च एधिश्च वा प्रोड़ प्रोड़ को अधिश्च वाट प्रोड़ कोश्चन दिया हूँ है इस वज़ा से इसको समझ में नहीं है नहीं है कि कल वाला पाचों बन गया था क्या जी अब दोनों गए भूगे आज ए ओ गया चलो आगे बढ़ते हैं क्या तक लिखें हो गया आगे बढ़ते हैं देखो क्वेश्चन नंबर एट इस क्वेश्चन नंबर एट में हमारा क्या दिया हुआ है कि फाइंड इन दोनों का मैगनिच्वड कितना है लेंड़ा उसके बाद बोल रहा एंगल बीट्वीन देम यानि इन दोनों वेक्टर के बीच का एंगल कितने डिगरी का है साथ डिगरी का ठेक और बोल रहा इसकेलर प्रोड़क्ट यानि ए डॉट भी हमारा दिया हुआ है वन बाइ तू जी दो वेक्टर है जिनका मैगनिच्वड क्या है सेम है दोनों वेक्टर के बीच का एंगल कितना है 60 डिगरी और दोनों वेक्टर का जो डॉट प्रोड़क साथ है वो कितना दे रखा है तो हमको जो है यह और बी मैगनिच्वड वेल्यू निकलनी है चाहिए एक बार बताओ ए डॉट बी की वेल्यू क्या होती है मॉड़ अप मॉड़ अप ए मॉड़ अप बी कोस ठीटा एक्वाल टू कितना वन बाई टू मॉड़ अप ए की जगा भी लेम्डा रखेंगे मॉड़ अप बी की जगा भी लेम्डा कोस ठीटा का मतलब कोस साथ होगा नो और कोस साथ की वेल्यू वन बाई टू एक्वाल टू एक्वाल A और B दोनों का मैगनिचुड कितना होगा A और B कैसे वेक्टर A और B कैसे वेक्टर Unit Vector मैगनिचुड अगर 1 है तो इसका मतलब कैसा वेक्टर है Unit Vector चलो नोट कर लो अगर अगर कोश्चन दिया हुआ है और यह पूछ रहा तो किया यह अगला कोश्चन देखो क्या बोल रहा कोश्चन नमबर हमारा 9 9 में हमारा कोश्चन दिया हुआ है कि X-A dot X plus A equal to 12 दिया हुआ है ठीक है और बोल रहा कि यह जो A है न इसमें जो वेक्टर A है यह Unit Vector है तो यानि कि A हमारा Unit Vector है यानि A का मैगनिचूट कितना है तो हमें X-Vector का मैगनिचूट निकालना है निकल जाएगा सीधा हमारा यह हो जाएगा मौड अफ X का स्क्वार माइनस मौड अफ एक, इस्क्वाइड वेक्वल टू कितना? 12. तो यह जो है, इसका मै कला दिचा निची उडहम को पता है कितना? 1. इद यह हो गया हमारा मौड़ अफ्ष इस्क्वाइड एक्वाइड वेक्वल टू कितना हो जाएंगाità? 13. माइनस वन है न उधर जाके प्लस वन यानी तेरा हो गया तो मॉड आफ एक्स हमारा कितना हो गया अंडा रूट थर्टिन कि यह सब नहीं लिखना है तो मत लिखो कल वाला पाचो बनाई थे सब बन गया कि आगे पर हैं अगले कुछ नहीं है कि अगले कुछ नहीं है कि तरफ चलते हैं हम लोग देखो जी इसका अगला कुछ नहीं है कुछ नमबर टेन यहां पर बोल रहा कि एक वेक्टर दे रखा है एक वेक्टर यह सब लोग दे रखा है माइनस आई प्लस टू जे और प्लस के और सी हमारे पास दिया हुआ है थ्री आई प्लस जे ठीक है अच्छा इसने सब लोगों को दिख रहा कोई अनौन नहीं है न तीनों वेक्टर दिया हुआ है और बोल रहा such that a plus lambda b is perpendicular to c find lambda जल्दी से निकाल के बताओ तो a plus lambda b जो है वो c पे perpendicular है तो lambda की value क्या होगी हूआ है हूआ हूआ है हूआ है झाल झाल क्या हुआ नहीं समझ में आ रहा है कि देखो नहीं समझ में आ रहा है तो अब हम बता रहा है कि देखिए लेका कर रहा है सोचो दिमाग पर थोड़ा जोर दो कर तो रहा ठीक है हमको पता है आंसर निकाल भी लेगा लेकिन वो बात है कि किसी चीज़ को खीचने की हमारी आदत है आदत से मजबूर है हम हम बोल रहें कि इसको मिल्कुल आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं यह भी एक वेक्टर है अरे है न यह भी एक वेक्टर है और यह भी एक वेक्टर है दोनों क्या है परपेंडी कूलर है तो दोनों वेक्टर बात समझ में आई कि नहीं आई कि कोई दिक्कत तो यह देखो यह माइनस लेम्डा दिख रहा यह कितना दिख रहा माइनस लेम्डा तो उधर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा तो प्लस लेम्डा और इधर क्या बच गया तो खीचने की जरूरत है पहले क्या कर रहा भी लोग ए प्लस इसमें लेम्डा से मल्टिप्लाइ कर रहा ए प्लस लेम्डा भी निकालेगा फि कभी भी परपेंडी कूलर की बात जहां किया दो वेक्टर का सीधा दोनों का डॉट प्रोड़क्त क्या जीरो और याद पिछले तीन दिन से हम चिला रहें हो गया है अब देखो जी थोड़ा सा एक चीज है जिसमें तुम लोगों को सोचने वाली बात है और वो जो है बताना है कुश्चन नमबर अगला जो हमारा दिया हुए बारव और इबारव नमबर कुश्चन में क्या है बताना है आप लोगों को यह बारव नमबर हम लिख रहें यहां पे दिया हुआ है कि ए डॉट ए हमारा जीरो है एंड ए डॉट बी भी हमारा क्या है जीरो है ठीक है और बोल दा देन वाट कैन भी देन वाट कैन भी कंक्लूड अबाउट वेक्टर ए यानि वेक्टर ए के बारे में आप क्या कंक्लूजन निकाल सकते हो, अच्छे भी जीरो है और याद रखना हमेशा कि यह जीरो है इसका मतलब हमारा यह तो फिक्स हो गया कि ए हमारा कैसा वेक्टर है दो वेक्टर का स्केलर प्रोड़क्ट जीरो हो रहा दो सेम वेक्टर ए डॉट ए हमारा जीरो तभी होगा जब ए क्या होगा जीरो के बराबर होगा और मालो दो वेक्टर है तो परपेंडी कुलर भी हो सकता है जैसे यहां पर परपेंडी कुलर भी हो सकता है A और B दोनों अलग-अलग vector है dot product 0 है लेकिन same 2 vector का dot product 0 हो रहा है इसका मतलब एक ऐसा vector है और हमको पता है 0 vector के साथ किसी भी vector का multiply करेंगे answer क्या मिल जाएगा तो B is any vector B से कोई हमें फर्क नहीं पड़ता हो कोई भी vector हो A हमारा 0 है, हमको ये पता चल गया तो A dot B हमेशा क्या होगा 0 होगा नई समझ में आया नई समझ में आया ये दो सेम वेक्टर का dot 0 होने का मतलब एक वेक्टर हमेशा क्या होगे ये वेक्टर 0 वेक्टर और 0 वेक्टर में किसी भी वेक्टर से multiply कर दोगे result तुमको क्या मिलेगा जीरो तो B कुछ भी रहेगा आमको पता है A क्या है जीरो है तो B कुछ भी रहेगा multiply करोगे क्या मिलेगा तो इसलिए B हमारा कोई भी वेक्टर हो कोई फर्क नहीं पड़ता हो गया आगे बढ़ते हैं ये सब theoretical question है जिसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है और कुछ नहीं सोचना होता है चीजों को आगे दिया हुआ है ये तो बिल्कुल असान question है कि यहाँ पर बोल रहा एप A B C आर यूनिट वेक्टर एपी C हमारे कैसे रेक्टर है यूनिट वेक्टर है और हमारा दे रखा है A प्लस B प्लस C इक्वल टो कितना जीरो हमसे पूछ रहा find A dot B plus B dot C plus C dot A value बता नहीं हो हमको तो सीरा इसका अंसर दिखरा माइनस 3Y 2 बनेगा A B C यूनिट वेक्टर है इसका मतलब हो गया mod of A, mod of B और mod of C तीनों कितना होगा unit vector का मतलब यही होता है न कि वेक्टर का mod हो जाए 1 question number 13 है यह ध्यान रखना अब देखो हमने एक चीज़ बताया था कि अगर यह तीन वेक्टर हमारे 0 के बराबर है तो इनका mod भी किसके बराबर होगा 0 के बराबर ही squaring कर लिया दोनों side नहीं तो हमने बताया था A plus B plus C के mod का square क्या mod of A square mod of B square mod of C square 2 times A dot B B dot C C dot A बराबर कितना हो जाएगा 0 यह जो है हमने यह लिखवाया होगा mod of A square mod of B square mod of C square plus 2 A dot B plus 2 B dot C plus 2 C dot A दो comment सब से लिए यह बच गया अच्छा यह बता इसका भी magnitude 1 है तो यह भी 1 हो गया प्लस यह भी 1 हो गया प्लस यह भी 1 हो गया प्लस 2 into हमारा हो गया A dot B plus B dot C plus C dot A equal to हमारा हो गया 0 तो यह 3 है प्लस में 3 हो जाएगा उधर भेजेंगे क्या हो जाएगा माइनस 3 तो यह बताओ A dot B B dot C और C dot A कितना हो जाएगा हमारा माइनस 3 वाए तू चलो नोट करो एक को भर भर पे जाएगे कितने लोग पढ़ते हो जी इसलिए फॉर्मूला के साथ साथ हमने कुश्चन भी क्लास में करा दिया था जाके अगर पूरा कुश्चनों बना लिया होता तो यह सब कुश्चन असानी से बन जाता दिमाग को खाली मत रहने दो ठीक है कहने का मतलब मेरा यह है कि जैसे जमीन पे अगर कुछ उगाया ना जाए तो यह मत सोचो कि अगर कुछ हम कोई खाद बीज नहीं डाल रहे तो जमीन पे कुछ उगेगा नहीं देश भर का जंगल जाड उग जाएगा अरे उग जाएगा न और वो क्या करेगा धीरे धीरे जो है पूरे के पूरे जमीन की उरवरा सक्ति को नस्ट कर देगा और एक दिन जमीन क्या हो जाएगी बंजर हो जाएगी सेम कंडिशन हमारे दिमाग का होता है यह सोचो अगर उसमें अच्छी चीजे नहीं डालोगे तो बाई यह मत सोचो कि उसमें कुछ जाएगा नहीं अच्छी चीजे नहीं डालोगे तो सीठा गलत चीजे अंदर प्रवेश करना शुरू कर देंगी और वो प्रवेश करेंगी जब अंदर प्रवाद करके छोड़ देंगी व्यास्त रहो मस्त रहो खाली दिमाग सैतान का आगे बढ़ें जिसके पर दिमाग नहीं है अच्छा तुम लोग थोड़ा सोच के बताओ अब यहां पर यह बार में लड़ना यह आपे बोल रहां एप आईदर वेक्टर अ इक्वाल टु जीरो और वेक्टर बी इक्वाल टु जीरो दें एटो बी इक्वाल टु जीरो बद्द कर वस्मोड निद तू बी टू जस्टिफाई और आंसर विछ एंग्ज्याम्पल देखो जीए क्या कह रहा है यह बोल रहा कि या तो एजीरो हो नहीं तो बी जीरो तो अभी थोड़ी देर पहले है उन्हें बताया कि दो वेक्टर में से कोई एक वेक्टर जीरो हो जाए तो उनका प्रोड़क्ट क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा लेकिन बोल रहा कि अगर बी जीरो होगा और बी जीरो हो गया क्यों क्योंकि ए और बी अगर दोनों पर्पेंडिकूलर हो गए तो भी लेकिन कोई भी वेक्टर 0 के बराबर नई समझ में हम क्या करना चाह रहे थे देखो यह बोल रहा कि या तो एजीरो हो जाए या बीजीरो हो जाए ठीक है दोनों में से कोई एक 0 हो जाए तो अगर multiply करेंगे तो क्या हैगा? 0. लेकिन अगर बोल रहा कि A.B. तुम्हारे पर दिया हुआ है कि A.B. हमारा किसके बराबर है? 0. तो बोल रहा कि क्या? H A equal to 0 और B equal to 0. अब ये देख लो, उल्टा पकर के चलना है कि A.B. हमारा क्या है? 0 है. तो क्या A 0 होगा या B 0 होगा? तो आंसर इज नो रीजन? रीजन क्या है कि अगर A equal to हम माल लिए 2Y प्लस कितना? 3J और B equal to हमारा देदी हमने 3I, माइनस कितना? 2J देख लो, ये दो वेक्टर है ना A.B. हमारा वेक्टर not equal to 0 है B.B. वेक्टर हमारा not equal to दोनों के दोनों नन जीरो वेक्टर है, लेकिन दोनों का जो है dot product low क्या हो जाएगा? 6 minus 6. आंसर कितना? ये ही बोल रहा था कि अगर दोनों में से कोई एक 0 हो जाए तो dot product क्या हो जाएगा? जीरो लेकिन सिर्फ ये दिया हुआ है क्या इतने से हम ये कह सकते हैं कि या तो A.0 होगा ने तो B.0 होगा? तो नहीं रीजन क्या है? कि A.B. non 0 होने के बावजूद भी दोनों का dot product क्या हो सकता है? 0 हो सकता है तो पूरा किताब है हमको दे दिया है बनाने के लिए बढ़िया है कि अ है कि आरे चलो इधार, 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 इधार हमको भी पता है कि गर्मी का मौसम आ गया है ठीक है अईसा हमने कभी कहा बस पढ़ो डाउद तुम्हारा जितना होगा सारा डाउद पढ़ बता कहीं तभी आगे बढ़ेंगे आगे चले चलो अगला देखो जी और जो सिनियर बच्चे हैं वो कम से कम दिमाग लगा सकते हैं कुश्यन में देखो कुश्यन नमबर 15 हमारा क्या बोल रहा हम समझा दे रहा है कि हमारा दिया हुआ है इभदा वर्टाइसेस्ट ABC और ट्रियंगल ABC यहां पर यह ABC हमारा एक ट्रियंगल दिया हुआ है ABC आप पोईन्ट दे रहा है वो दे रहा है वो दे रहा है 1 2 और 3 कि बीज्चयों पॉइंट आप दे रहा है वो है मायनस 1 जीरो और 0 एक बात बताओ तो यह थीटा जो एंगल बन रहा है अरे निकल जाएगा, इस एंगल को हमने ठीटा मन लिया, क्या मन लिया, ठीटा, अच्छा एक बार बताओ, तो ये ठीटा जो एंगल बन रहा, वो दो वेक्टर के बीच में बन रहा, एक तो B ये, और दूसरा B C, ठीक है, तो ये बताओ जी, अगर हम बोले कि हमको B ये है, पोजीशन वेक्टर ओप B माइनस पोजीशन वेक्टर ओप A, अरे बताया था मैंने, तो बस वही चीज़ हम यहां पर बोल रहे कि हमें B ये बताना है, तो B ये का मतलब क्या हो गया, B ये का मतलब देख लो, ये 1 के साथ I रहेगा, 2 के साथ J रहेगा और इसके साथ K र 3 के, माइनस, ये B का मतलब कितना हो जाएगा से, माइनस I, क्योंकि J और K तो 0 हो जाएंगे, नहीं, तो ये बता ये कितना हो जाएगा, ये माइनस माइनस, प्लस, तो I प्लस I कितना हो गया, 2 I, 2 J, और कितना, 3 के, उसके बाद अब दूसरे वेक्टर कौन सा, B C, तो B C के लिए हमारा क्या होगा, C माइनस B, तो ये I के साथ तो 0 हो जाएगा, क्या लिखेंगे, J प्लस 2K, माइनस, C हम क्या लिख सकते हैं, माइनस I, यहीं न, तो ये माइनस माइनस फिर क्या हो गया, प्लस, तो I, प्लस J, प्लस कितना, 2K, इन्हीं दोनों के बीच का अंगल अगर हम बोलें, कि ये बताओ हमको, A, B, dot, A, B, नहीं, बोलें, अगर हम, B, A, dot, B, C, बोलो, तो तुम बोलोगे क्या, मॉड में, B, A, मॉड में, B, C, और कितना, पॉस ठीटा, अच्छा, B, A, dot, B, C, जासा, हमको कोई बता सकता है, B, A, dot, B, C, कितना, 2, 1, 2, प्लस, 2, 1, 2, प्लस, 3, दुनी, 6, और यहीं होगा न, ये बताओ, B, A, का मॉड बताओ, जी, B, A, का मॉड, 4, 4, 8, और 8, 9, 17, यानि कि अंडर रूट में ये कितना हो जाएगा, 17, समझ में आ रहा न, उसके बाद देखो, B, C का मॉड बताओ हमको, 1, 1, 2, और ये इसका स्क्वाइर कितना, 4, यानि रूट कितना हो जाएगा, 6, और यहां पर क्या जाएगा, कॉस ठीटा, तो अगर कि हम बात कर ले, तो 2, 2, 4, और 6, इतना हो जाएगा, 10, बाइ अंडर रूट में कितना, 1, 0, 2, इतना ही छोड़ देना, यही हमारा, आंसर, और आज का आखरी सावाल रूट, क्रोंचव, कॉस ठीटा, का तो 2, 2, 3, 0, 2, 1, 0, 2, 4, प्याहँ वeur 1, 0, 3, 1, 0, 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1. कि यह यह याद रखना हम ऐसे लिग भी दे रहे कि ए माइनस बी हम कर दिये सौट में यहाँ पर लिख दिया सी माइनस बी हो गया होगा धइसके एडियो हो किasis dumbbell ही लुडाराश कर दिया रहे यह जसे फुड़ी ले र स्कृही P यह होगाँ लूजराश ब स्वान लुजराश रलाश एक माइनस एड़ाश डिह हम यह हम अच्छा अब देखो आखरी क्वेश्चन क्वेश्चन नमबर 18 इसमें बोल रहा कि ए जो है हमारा नन जीरो वेक्टर है यानि जो है वो जीरो के वराबर नहीं है और बोल रहा वेक्टर ओफ मैगनिचूड ए और यह वेक्टर एका जो मैगनिचूड है वो कितना दे रखा है और बोल रहा कि यह लेमड़ा ए इस यूनिट वेक्टर यह लेम्डा A हमारा कैसा वेक्टर है यूनिट वेक्टर है तो हमको साम से पूछ रहा कि लेम्डा की बेल्यू बताओ किसके बराबर होगी तो हमको यह चीज पता है कि जब लेम्डा A जो है हमारा यूनिट वेक्टर है यान इसका मैगनिटूड कितना होगा तो यह हमारा हो गया lambda और यह कितना हो जाएगा mod of a equal to कितना तो यह बता हो जी यह lambda हो गया और mod of a हमारा कितना दे रखा है a equal to हमें value निकालनी है झालनी है झालनी है झालनी है झालनी है झाल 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 झाल